बार बार मैं क्यों एम्फोसाइज करता हूँ कि Sainik School घोड़ाखाल सबसे बेहतर है और क्यों Sainik School घोड़ाखाल में ऑल इंडिया का कंपटीशन देखने को मिलता है और क्यों यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा रिजल्ट देखने को मिलता है। आइए आंकड़ों के ऊपर बात करते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के ये आंकड़े हैं और इसके तहत मैं आपको सभी सैनिक स्कूल्स के बारे में बताऊंगा कि वहाँ पर रेट ऑफ सिलेक्शन जो एनडीए में है वो कैसा है, और इसी आधार पर आप ये भी जान सकते हैं कि कौन सा Sainik School बेस्ट है, क्योंकि पेरेंट्स बड़े परेशान रहते हैं, हमसे पूछते हैं सर कौन सा Sainik School हमारे बच्चे के लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शंस हैं, 33 सैनिक स्कूल्स हैं और कुछ अब न्यू सैनिक स्कूल्स भी आ चुके हैं। तो इसीलिए ये वीडियो मेरे लिए बनाना बहुत ज़रूरी था ताकि पेरेंट्स की आंखें खुलें और उनको जो रियल सिनेरियो है, जो रियल सिचुएशन है सैनिक स्कूल्स की, उनके बारे में आपको पता चले। तो ये बात मैं खुद से नहीं कह रहा हूँ, फिर से बताना चाहता हूँ, Sainik schools in the country के बारे में ये पूरा पोस्ट है जो कि 13 फरवरी 2023 को आ चुका है, एक साल पुराना है, लेकिन मुझे काफ़ी इन्फॉर्मेशन लगा तो मुझे लगा कि आपके साथ ज़रूर इसको मैं शेयर करूँ। ओके, तो सबसे पहले तो इसमें ये बताया गया है कि स्टेट और यूटीज़ में जो लिस्ट ऑफ सैनिक स्कूल्स हैं वो कौन-कौन से हैं। तो इसमें जैसे कालिकड़ी है आंध्र प्रदेश में, कोरुकोंडा है आंध्र प्रदेश में, और अरुणाचल में ईस्ट सियांग है, गोलपारा आसाम में है। तो इस तरीके के सारे आपको यहाँ पर सैनिक स्कूल्स देखने को मिलेंगे। रेवाड़ी, कुंजपुरा ये आपके हरियाणा में है, सुजानपुर तीरा हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। तो मुझे लगता है कि कर्नाटका में बीजापुर है, कुड़ाकू है। एक कर्नाटका के पेरेंट्स का फ़ोन आया था, उन्होंने भी यही पूछा सर कौन सा Sainik School सबसे बेहतर रहेगा। बेसिकली पेरेंट्स चाहते हैं कि क्योंकि वो कर्नाटका से हैं, वो चाहते हैं कि इन्हीं सैनिक स्कूल्स में बच्चों का सिलेक्शन हो जाए। एक पेरेंट्स का फ़ोन आया था मेरे पास अरुणाचल प्रदेश से और वो rimc की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और उनका बच्चा ईस्ट सियांग में पढ़ रहा है and they are not satisfied with the performance of this Sainik schools. Okay, तो क्योंकि पेरेंट्स को मालूम नहीं होता, उनको लगता है कि यार ये सारे सैनिक स्कूल्स एक जैसे हैं और सारे ही अच्छे हैं, तो क्यों ना हम अपने राज्य के ही आसपास वाले सैनिक स्कूल्स में या जो हमारे राज्य में ही हैं उन्हीं सैनिक स्कूल्स में बच्चों का एडमिशन करवा लें। लेकिन आज ये आपका जो मिथ है, जो गलतफहमी है, वो मैं आज दूर करूंगा। ओके, तो ये तो सारे लिस्ट हैं सैनिक स्कूल्स की, आप देख सकते हैं। ओके, और इसके बाद जो असली आंकड़े हैं वो दे रखे हैं। उत्तराखंड में आप देख सकते हैं Sainik School घोड़ाखाल है, उत्तर प्रदेश में Amethi, Mainpuri, Jhansi and all, and West Bengal में पुरुलिया, ठीक है। और उसके बाद फिर आपको ये भी पता है कि आ, सरकार ने एक तरीके का नया इनिशिएटिव लिया और कुछ एनजीओज़ के साथ, प्राइवेट स्कूल्स के साथ या स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल्स के साथ पार्टनरशिप करके कुछ नए सैनिक स्कूल्स भी उन्होंने ओपन किए। अराउंड 18 नए सैनिक स्कूल्स खुले हैं पार्टनरशिप मोड में, ठीक है। जैसे महाराष्ट्र में दो, कर्नाटका में, तो इस तरीके से मेंशन्ड है यहाँ पर कौन से राज्य में कितने हैं, ठीक है। नए सैनिक स्कूल्स के मैं बात बिल्कुल नहीं करूंगा और पेरेंट्स से तो मैं वैसे ही मना करता हूँ कि नए सैनिक स्कूल्स के बारे में तो आप सोचे भी मत। उससे तो बेहतर है कि आप अपने ही जगह में, अपने ही स्टेट में बच्चे को अपनी ही नज़र में, अपनी ही मॉनिटरिंग में उसको किसी भी प्राइवेट, अच्छे प्राइवेट स्कूल में पढ़ाएं। ओके, मैं देखता हूँ बहुत सारे जो टीचर्स हैं वो मेंशन करते हैं सैनिक स्कूल्स के बारे में कि ये अच्छे हैं, बट मैं स्पेसिफिकली मेरी क्या सोच है वो मैं आज आपको बताऊंगा। देखिए, अब ये आंकड़े आ चुके हैं एवरेज परसेंटेज ऑफ कैडेट्स जिन्होंने आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन किया है while studying in Sainik schools in the past six years. 16-17 session से लेकर 21-22 के सेशंस तक के ये आंकड़े हैं। ये उन बच्चों के आंकड़े हैं जिन बच्चों ने आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन किया है जो कि Sainik School में बच्चे पढ़ रहे थे। ओके, और इन आंकड़ों के हिसाब से अब हम मैं आपको एक एक सैनिक स्कूल्स के बारे में बताना चाहता हूँ। देखिए, अम, अमरावती नगर का आप देख सकते हैं 11.42%, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि अगर 60 स्टूडेंट्स भी हैं तो 60 स्टूडेंट्स में से 11, मतलब आप आंकड़ा लगा सकते हैं अराउंड you can say कि सात बच्चे आप कह सकते हो कि उनके सिलेक्ट हुए हैं। अंबिकापुर का आप सिलेक्शन रेट देख लीजिए 9.30, बालछड़ी का आप देख लीजिए, भुवनेश्वर का देखिए 2.82 है, ठीक है। तो भुवनेश्वर अगर बच्चों को लगता है कि यार हम लोग उड़ीसा के रहने वाले हैं और भुवनेश्वर का Sainik School हमारे लिए सबसे बेहतरीन रहने वाला है, तो आप देख लीजिए कि उसका सिलेक्शन रेट क्या है। ओके, बीजापुर, जो मेरे पास पेरेंट्स का फ़ोन आया था, बीजापुर और कोडाकू में ज़्यादा फोकस कर रहे थे क्योंकि वो कर्नाटका के रहने वाले हैं, तो मैंने उनको ये आंकड़े बताए। चित्तौड़गढ़ का कंपैरेटिवली ठीक आंकड़ा है 19.35%, नियर टू 20% मान के चलो। मैं आज उन सैनिक स्कूल्स की बात करूंगा जो 20% एंड अबव जिनका रेट ऑफ सिलेक्शन है, वो सैनिक स्कूल्स आपके बच्चों के लिए थोड़े से बेहतर साबित हो सकते हैं। ओके, तो अगर पेरेंट्स ज़्यादा ही ऑब्सेस्ड हैं, ज़्यादा ही पागल हैं सैनिक स्कूल्स के लिए, मैं देखता हूँ मेरे पास तो फ़ोन कॉल्स आते हैं, तो आप ज़रूर इन सैनिक स्कूल्स को देख लीजिएगा जिनके रेट ऑफ सिलेक्शन ठीक है as compare to other Sainik schools. Chittorgarh का नियर टू 20% आप कह सकते हैं। घोड़ाखाल, घोड़ाखाल हमारी टॉप लिस्ट में क्यों रहता है आप देख लीजिए। हमें पता है ना घोड़ाखाल का करिकुलम क्या है, हमें पता है ना वहाँ का एकेडमिक्स कैसा है, ओवरऑल कैसे फोकस करते हैं वो बच्चे के डेवलपमेंट में। We know it क्योंकि हम उत्तराखंड से हैं। मैं इसलिए घोड़ाखाल को बच्चे, मैं कहता हूँ बार बार पहली प्रेफरेंस देता हूँ, चाहे किसी भी स्टेट का बच्चा मेरे पास आता है, मैं पहली प्रेफरेंस उससे घोड़ाखाल ही भरवाता हूँ। क्योंकि देख ही लीजिए आप 27 मतलब next near to 28% is the selection rate, और ये सबसे ज़्यादा इसी स्कूल का है जो कि उत्तराखंड में है, ठीक है। पेरेंट्स अब ये सोचते हैं कि हमारे स्टेट्स स्टेट में हो या पास वाले स्टेट में हो तो वो बेहतर रहेगा। जब उनको बच्चों को अपने से दूर रखना ही है, Sainik School में डालना ही है, तो आपके लिए क्या मैटर करता है कि बच्चा आपका अगर उत्तराखंड पढ़े या बच्चा आपका कर्नाटका पढ़े या किसी भी स्टेट में पढ़े। ओके, गोलपारा देख लीजिए 5.52% है, गोपालगंज देख लीजिए, इम्फाल में देख लीजिए क्या है। ये कालीकरी के तो सिर्फ दो साल के आंकड़े हैं इसलिए 3.7% है। कपूरथला के लिए पेरेंट्स इतने ऑब्सेस्ड रहते हैं, इतने पागल रहते हैं कि नहीं कपूरथला अच्छा है। देख लीजिए आप सिलेक्शन रेट आपके सामने है। कोड़ाकू पेरेंट्स का फोन आया था मेरे लिए, कोड़ाकू देख लीजिए, you you see the rate of selection rate. Korukonda का क्या है, कोरुकोंडा भी ठीक है, चलिए it it is near to twenty percent. Korukonda का भी सिलेक्शन रेट ठीक है। कुंजपुरा का भी मैं ठीक ठाक मानता हूँ, ठीक है, but seventeen point eight eight is the सिलेक्शन रेट। नगरोटा का 9.98 है, नालंदा का देख लीजिए, पुंगलवा का देख लीजिए वन परसेंट है, ओके, पुरुलिया, रीवा, रिवाड़ी 13, 15, 7.22 परसेंट, सतारा 20 परसेंट के टारगेट को कहीं ना कहीं हिट कर रहा है, सुजानपुर तीरा का भी 20.23 परसेंट है और तिलिया का 5.22 परसेंट है। तो इन आंकड़ों के तहत मैं फिर से यही कहना चाहूँगा कि Sainik School घोड़ाखाल सबसे बेहतर है और वहाँ पर रेट ऑफ सिलेक्शन रेट सबसे ज़्यादा इसलिए भी है क्योंकि उनका करिकुलम, एकेडमिक्स, ओवरऑल जो डेवलपमेंट है, जो उनका तरीका है वो बाकी के Sainik School से बेहतर है। अदरवाइज Sainik Schools तो बराबर ही हैं, सबको बराबर ही फंड्स दिए जाते हैं, बराबर ही टीचर्स हैं, ऐसा तो नहीं है ना, ठीक है। लेकिन अगर घोड़ाखाल की परफॉर्मेंस सबसे अच्छी है तो ये आप खुद ही सोच सकते हैं कि उस स्कूल की परफॉर्मेंस क्यों सबसे अच्छी होगी, ओके। और उसके बाद आप देख सकते हैं सुजानपुर तीरा भी 20 परसेंट के उसको टच कर रहा है, तो you can go for Sujanpur Tira also. इसके बारे में भी पेरेंट्स सोच सकते हैं अगर इतने ही ऑब्सेस्ड हैं कि डालना ही डालना है सैनिक स्कूल्स में। सतारा के बारे में भी सोचा जा सकता है, या चित्तौड़गढ़ के बारे में भी सोचा जा सकता है, या कुंजपुरा के बारे में भी सोचा जा सकता है, या कोरुकोंडा के बारे में भी सोचा जा सकता है। तो ये जो पाँच छः सैनिक स्कूल्स मैंने बताए हैं इनके बारे में ही आप सोच सकते हैं, और इनमें से जो सबसे बेस्ट है वो फिर से मैं रिपीट करूँगा, वो Sainik School घोड़ाखाल है। इसलिए ऑल इंडिया लेवल पे यहाँ पर कंपटीशन आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, ओके। तो पेरेंट्स की काफ़ी गलतफहमियाँ रहती हैं, हम तो वैसे गाइड करते हैं, बताते हैं पेरेंट्स को कि देखिए Sainik School, किसी भी Sainik School में डालना बच्चे के लिए मुझे नहीं लगता कि एक बेहतर ऑप्शन है। आजकल ई काउंसलिंग का तरीका आ चुका है, तो अभी भी पेरेंट्स, अभी भी पेरेंट्स के फ़ोन आते हैं कि सर बच्चे का यहाँ हो गया, इस Sainik School में हो गया, इस Sainik School में सिलेक्शन हो गया, तो पेरेंट्स बड़े खुश होते हैं। तो हम तो अपने तरीके, तरीके से गाइड करते हैं। मैं तो स्पेसिफिकली पेरेंट्स से बोलता हूँ कि डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन वो अल्टीमेटली जो डिसीजन होता है फाइनल, वो पेरेंट्स का होता है। मेरा रोल है कि मैं पेरेंट्स को सही गाइड करूँ, एट the end parents जो करते हैं वो उनके ऊपर है, ओके। और इसमें साफ साफ ये भी दिया गया है कि ये जो इन्फॉर्मेशन है, अबव इन्फॉर्मेशन, ये सिर्फ 25 Sainik School की इन्फॉर्मेशन है, बाकी के आठ सैनिक स्कूल इसमें कवर नहीं हुए हैं क्योंकि वो 2017 के बाद खुले हैं, तो उनके लिए, उनके लिए उनका जो आंकड़ा है वो नहीं है, क्योंकि बच्चे भी एलिजिबल ही नहीं है बेसिकली एनडीए के एग्जाम के लिए, तो अभी इसका आंकड़ा नहीं है, और जब आएगा तो ज़रूर इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाई जाएगी, ओके। तो फिर से यही बात मैं कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप इतने ऑब्सेस्ड मत होइए। आप बच्चे को Sainik School की तैयारी करा रहे हैं, एग्जाम दिलवा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। एक परफॉर्मेंस समझ में आती है कि बच्चा कैसे परफॉर्म कर रहा है। छोटे बच्चे हैं, लेकिन किसी भी Sainik School में बच्चे का सिलेक्शन हो जाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप बस आंख बंद करके बच्चे का वहाँ पर आप सिलेक्शन कर लें, ये मैं या बच्चे को वहाँ आप एडमिट कर लें। ये मैं इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि बाद में पेरेंट्स हमें फ़ोन करते हैं। वो ईस्ट सियांग जो अरुणाचल प्रदेश में है, parents they are not satisfied, तो अब वो rimc की तैयारी बच्चे की करवाना चाहते हैं, ओके। तो मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि किसी भी स्कूल में अगर आपको एडमिशन कराना है तो थोड़ा सा उसके बारे में रिसर्च कर लीजिए। और मैंने आपको बता दिया टॉप जो पाँच छः हमारी लिस्ट में है जो सैनिक स्कूल्स हैं उनके उनके बारे में सोचिए। अगर वहाँ नहीं होता है तो आप बच्चे का किसी भी प्राइवेट स्कूल में ही एडमिशन कराएं जो आपके आसपास है। अच्छे स्कूल्स होते हैं सिटीज़ में भी, टाउन्स में भी बड़े अच्छे अच्छे स्कूल्स हैं, और वहीं बच्चे का आप कहीं ना कहीं एनडीए की प्रिपरेशन साइमल्टेनियसली करवा सकते हैं। ओके, या नाइन्थ का जो अटेम्प्ट आ, आ रहा है RMS Sainik School या rimc, rimc सबसे बेस्ट है, ठीक है। लेकिन सैनिक स्कूल्स में मैंने आंकड़ों के हिसाब से पेरेंट्स को बता दिया है। सो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेशनल लगा होगा। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और इसी तरीके के वीडियो अगर आप और भी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, हिट द बेल आइकन ताकि आपको सभी हमारे नोटिफिकेशंस मिल जाए। तो that's all for today, bye bye, see you soon, all the best and जय हिंद।